So hey friends welcome to my channel Asma Art Studio. पता है, आज मैं क्यूट क्यूट से फ़ोन कवर्स पे पेंट करने वाली हूँ। तो ये मेरी मामा के मोबाइल का फ़ोन कवर है। इसके ऊपर काफ़ी सारी स्क्रैचेस आ गई हैं क्योंकि मेरा भाई इसको यूज़ करता है और उसने देखिए ऊपर नाखून मारे हुए हैं। तो अब मैं सबसे पहले ना इसके ऊपर जैसो की एक लेयर लगाऊंगी जिससे इसके अंदर की स्क्रैचेस थोड़ी सी फिल भी हो जाएंगी और हमें एक स्मूथ सा टेक्सचर मिल जाएगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि सिलिकॉन के ऊपर पेंट करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है। तो ये जो जेसो है ना, ये किसी भी लेयर पे अप्लाई होने के बाद उसको एक्स्ट्रा सॉफ्ट और स्मूथ कर देता है और किसी भी टेक्सचर पे ईजीली अप्लाई हो जाता है, जिससे हम जिससे हम सिलिकॉन जैसे मटेरियल पे भी एक्रेलिक पेंट्स ईजीली कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसके ऊपर टू टू थ्री कोट्स जैसो कि अप्लाई किए हैं और अब इसको अच्छी तरह से ड्राई होने के लिए छोड़ दूँगी। सो फ्रेंड्स, ये क्यूट सा कंटेनर देख रहे हैं आप, इसके अंदर ना मैं पेस्टल शेड्स बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी हैं तो आपको याद होगा कि हमने फिफ्टी रुपीज़ के वाटर कलर्स के साथ पेंटिंग की थी। तो ये वही वाली डिब्बियाँ हैं जिनको मैंने अच्छे से धो के ड्राई कर लिया है, क्योंकि वो पेंट्स तो ख़राब हो गए थे ना और कुछ ड्राई हो गए थे। तो इसीलिए मैंने डिसाइड किया कि इसी के अंदर मैं पेस्टल शेड्स बना लेती हूँ, जिससे ये बाद में ड्राई भी नहीं होंगे। तो अब मैं यहाँ पे ना सारे कलर्स को डाल दूँगी अंदर और सारे रेनबो शेड्स हम रेडी कर लेंगे। और अब मैं एक एक करके इन सबको मिक्स करूँगी। सो फ्रेंड्स, बाज़ार से अगर हम पेस्टल शेड्स बाय करें ना तो वो काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ते हैं। सो इसीलिए मैंने ये घर पे बनाए हैं और आप देख लें कितने ईजीली बने हैं। इनका पिगमेंट थोड़ा ब्राइट आए, इसीलिए मैंने नियॉन कलर्स यूज़ किया है और ये वाले कलर्स आपको ब्लू बर्ड से ईजीली मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसको उन लोगों के साथ शेयर करें जिनको आर्टिस्टिक और क्रिएटिविटी वाली वीडियोस देखने का बेहद शौक़ है। सब्सक्राइब करने से होगा ये कि हम बार बार मिलते रहेंगे और वीडियो को लाइक कर देना, इससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी और मुझे मोटिवेशन मिलेगी कि मैं आप सबके लिए ऐसी क्यूट क्यूट सी वीडियोस और बनाऊं। सो फ्रेंड्स, मुझे तो कलर मिक्सिंग करने का ना बहुत मज़ा आता है। आपको कैसा लगता है आप मुझे जल्दी से कमेंट करके बताएं और आपका फेवरेट कलर कौन सा है वो भी मुझे बताएं। जी तो यहाँ सारी पेस्टल शेड्स रेडी हो चुकी हैं और कितनी क्यूट लग रही है ना, सुपर क्यूट और बिल्कुल लाइट बने हैं ये। तो चलो फ्रेंड्स, अब इन कलर्स के साथ अपने फ़ोन कवर को डेकोरेट करते हैं। तो ये है फ़ोन कवर, अच्छे से ड्राई हो चुका है और अब मैं यहाँ पे एक बड़े साइज़ का ब्रश लूँगी। इसके ब्रसल्स काफ़ी रफ़ हैं और इसीलिए हम इसके साथ ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे रेड कलर ले रही हूँ, जो देखने में तो बिल्कुल पिंक बन गया है, बट इसकी शेड पिंक वाले से काफ़ी डिफरेंट है। आप देख लें मैं इसको कैसे अप्लाई कर रही हूँ और ये हर जगह पे थोड़ा थोड़ा फैल गया है और अब हम इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। सो ऐसे ही अब मैं रेनबो सीक्वेंस में ना सारे कलर्स अप्लाई कर दूँगी।
आपको पता है मुझे सबसे ज़्यादा मज़े का कलर इसमें ऑरेंज लगा है, पता नहीं क्यों ये देख के इतना टेस्टी लग रहा है ना, इसको खाने का दिल चाह रहा है। ऐसा लग रहा है ये ऑरेंज वाली आइसक्रीम है और इसके साथ येलो मिक्स होके भी काफ़ी क्यूट लग रहा है। तो अब बारी है सुपर क्यूट ग्रीन कलर की। मैंने इसके लिए ब्रश को अच्छे से साफ़ कर लिया है ताकि येलो कलर ग्रीन के साथ बिल्कुल भी मिक्स ना हो। और ऐसा ही आराम आराम से पहले मैं सारे कलर को एक सीधी लाइन में फैला दूँगी और इसको ब्लेंड कर दूँगी। तो अब बारी है जी ब्लू की। आप देख सकते हैं इस ब्रश के साथ कितने अच्छे से ब्लेंडिंग हो रही है। पिंक के लिए ना ज़्यादा जगह नहीं बची, लेकिन आप देख सकते हैं पिंक में और रेड में कितना डिफरेंस आ रहा है। काफ़ी क्यूट लग रहा है और मुझे इतना टेस्टी लग रहा है ना। और ये देखिए मेरे ब्रश का ना एक ज़रा सा इसके ऊपर एक बाल लग गया है और मैंने इसको उतारने की कोशिश की है। ओ my God, इसने पेंट भी उखाड़ दिया है क्योंकि ये काफ़ी गीला था और अब मुझे इसको दोबारा से नीट करना पड़ेगा। It's just a little blender जिसने पूरा Phone Case तबाह कर दिया। बट कोई नहीं, मैंने इसको अच्छे से नीट एंड क्लीन कर दिया और बिल्कुल पता नहीं चल रहा कि हमने कहाँ पे ब्लेंडर मारा है। और अब यहाँ मुझे चाहिए होंगी दो कॉटन बड्स और मैंने इसको थोड़ा सा वाइट कलर लगाया है और इसके साथ सुपर इजी और इतने क्यूट से ना फ्लावर्स बनाऊंगी। नहीं, मुझे देखने में ना इतना क्यूट लग रहा है। वैसे आज तक मैंने कॉटन बड के साथ ना कभी फ्लावर्स नहीं बनाए, पर थोड़ा इजी भी है, लेकिन इसके थोड़े थोड़े से आगे से ना बाल वगैरह निकल आते हैं, वो आपको बार बार एडजस्ट करके ना अपने हिसाब से आपको इसमें कलर करने पड़ेंगे। लेकिन खैर कोई बात नहीं, ईजी भी हो जाता है काफ़ी, शेप वगैरह फ्लावर की परफेक्ट आ जाती है। तो अब ना मैंने इसके अंदर छोटे छोटे येलो डॉट्स डाल दिए हैं जिससे बिल्कुल ओरिजिनल के फ्लावर्स लग रहे हैं। तो लास्ट पे इसको वार्निश का कोट कर दिया है और इसको अच्छे से ड्राई करने के बाद इसमें मैंने फ़ोन एडजस्ट कर दिया है और मुझे इतना क्यूट लग रहा है, मैं सोच भी नहीं सकती थी इतना क्यूट बन जाएगा। और ये देखिए मेरे भाई ने ना फ़ौरन इस थीम से इंस्पायर होकर एक वॉलपेपर भी बना लिया। सो फ्रेंड्स, ये फर्स्ट वाला फ़ोन कवर आपको कैसा लगा मुझे जल्दी से कमेंट करके बताएं। तो अब मैं पेंट करूँगी ये सेकंड वाला फ़ोन कवर। ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सा है, इतना कोई गंदा नहीं है, लेकिन इसका कलर काफ़ी येलो हो चुका है। तो आज मैं इसको ना बड़ी यम्मी सी लुक दूँगी एक। और मेरे हाथ गंदे हुए हुए हैं क्योंकि मैंने जेसो लगाया था ना, इसीलिए, और मुझसे बार बार उठ उठ के हाथ नहीं धोए जाते। तो मैं जितने भी फ़ोन कवर्स को पेंट किया ना, एक्चुअली मैंने उन सब पे पहले ही जेसो लगा दिया था, इसीलिए मेरे हाथ काफ़ी स्टिकी और काफ़ी गंदे से हुए हुए हैं। बट कोई बात नहीं, आज हम ऐसे ही काम करेंगे और एक ही दफ़ा उठ के बाद में सब कुछ वॉश कर लेंगे। अच्छा, जेसो लगाने के लिए ना ब्रश बिल्कुल नीट एंड क्लीन होना चाहिए और सरफेस भी क्लीन होनी चाहिए। मुझे नहीं पता था, मैंने एक आधी चीज़ ऐसे बर्बाद की है, वो आगे चल के आपको वीडियो में मैं दिखाऊंगी। तो कोई बात नहीं। अब ये देखें ना, इस पर जेसो को मैंने पानी के साथ मिक्स करके लगाया, इसलिए इसमें स्ट्रोक्स काफ़ी ज़्यादा आ गई हैं और मेरी बैकग्राउंड भी गंदी सी हो गई है। पता नहीं लोग कैसे इतनी सफाई से काम कर लेते हैं कि उनके हाथ, उनकी बैकग्राउंड गंदी नहीं होती। मेरी तो हर चीज़ ही ख़राब हो जाती है और मुझे बार बार से एक नया सेटअप करना पड़ता है। और ये है वो पैंडा वाला क्यूट कार्ड जो मैंने अपने फ़ोन कवर में डाला हुआ था, लेकिन अब हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि अब हमने अपने हाथ गंदे कर लिए हैं और अब एक क्यूट सा फ़ोन कवर पेंट होने जा रहा है।
सो फ्रेंड्स जो मैंने जैसा कि लेयर लगाई थी वो ड्राई हो चुकी है और मैं इसको हिला जुला के देखूँगी। इतना सारा फोल्ड करने के बाद भी ना इसके अंदर क्रैक्स वगैरह इतने नहीं पड़ते। और मैंने इसको इतना ज़्यादा स्क्वीज़ कर दिया कि मैं वो डर गई थी कहीं सारा उतर ना जाए बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। सो फ्रेंड्स इस फ़ोन कवर की पेंटिंग के लिए ना मेरी मोटिवेशन है ये छोटी सी प्लेट जिसको मैंने आइसक्रीम और डोनट थीम का पेंट किया था। तो आज मैं बिल्कुल इसी स्टाइल का ना अपना फ़ोन कवर पेंट करूँगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे मेल्ट हो रही आइसक्रीम की शेप बना लिया। यस शेप और अब मैं बबल गम इसमें फ्लेवर ऐड करूँगी आइसक्रीम का, जो मेल्ट हो रही है, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा ना आइसक्रीम बेचारी अभी फ्रिज से निकालो, साथ ही तो मेल्ट होना शुरू हो जाती है। इसीलिए ना मैंने फ़ोन कवर भी मेल्ट होने वाली आइसक्रीम जैसा बना दिया। तो मैंने इसमें प्यार प्यार से कलर कर रही हूँ ताकि कॉर्नर्स बिल्कुल भी ख़राब ना हो। और ये बबल गम फ्लेवर है जिसको मैं अपने फ़ोन कवर की हर हर कोने पे लगा दूँगी ताकि बिल्कुल स्वीट हो जाए और एक आइसक्रीम की तरह लगे। तो फ्रेंड्स ये हैं वो छोटे छोटे क्यूट से मिट्टी के बर्तन जो इससे पहले मैंने पेंट किए थे। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो मेरे चैनल पर जाके ज़रूर देख लें। काफ़ी क्यूट चीज़ें हैं ये। और ये छोटी सी प्लेट है जिसकी थीम का आज मैं फ़ोन कवर पेंट कर रही हूँ। उसके अंदर मैंने छोटे छोटे बीड्स डाल दिए हैं। इतने क्यूट लग रहे हैं ना ये बीड्स। सो फ्रेंड्स अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो जल्दी से मेरे चैनल पर विज़िट करें और ये वाली वीडियो ज़रूर देखें। तो दोस्तों, ये वो क्यूट सा वाटरमेलन वाला बाउल है जिसके अंदर मैंने रेड कलर के बीड्स डाल दिए और ये घर में सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था। तो चलें फ्रेंड्स, अब मैंने बबल गम के साथ एक कॉटन कैंडी वाला फ्लेवर बना लिया है, जिसको बनाते हुए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं हुई और बस मैंने थोड़े से कलर्स मिक्स किए और ये प्यारा सा पेंट बन गया है और कितना सेटिस्फाइंग लग रहा है ना। इसको भी बहुत ध्यान से, बहुत ही आराम के साथ ना मैं पेंट कर लूँगी। आपको भी इसको देख के मुंह में पानी तो आ रहा होगा ना, क्योंकि इतना डिलीशियस लग रहा है, मुझे सच में ऐसे लग रहा है जैसे मैं आइसक्रीम पेंट कर रही हूँ। इतनी मीठी मीठी खुशबू आने लगी है ना इसमें से। तो ये अच्छे से ड्राई हो चुका है और अब मैं इसके ऊपर थोड़े से स्प्रिंकल्स बना दूँगी। तो ज़्यादा कलरफुल स्प्रिंकल थीम नहीं रख रही, क्योंकि इसके ऊपर ना मुझे चाहिए सिर्फ वाइट वाले, ब्लू और पिंकिश कलर के स्प्रिंकल्स। तो फ्रेंड्स आप मुझे बताएं आपको स्प्रिंकल्स के साथ आइसक्रीम पसंद है या स्प्रिंकल्स के बगैर? क्योंकि मेरा फ़ोन कवर बहुत स्वीट हो गया है, इसलिए मैं इसके ऊपर स्वीट लिखूँगी। और ना इस वक्त मेरे पास इससे ज़्यादा बारीक ब्रश नहीं था, इसलिए मुझे इसके साथ काम करते हुए थोड़ी सी परेशानी हो रही है, बट मैं बारीक वाले ब्रशेज़ जो हैं वो जल्दी ऑर्डर ज़रूर करूँगी ताकि हम और भी डिटेल्ड वर्क कर सकें। तो दोस्तों आपको बबल गम और कॉटन कैंडी थीम का ये प्यारा सा मीठा मीठा फ़ोन कवर कैसा लगा मुझे कमेंट करके आपने ज़रूर बताना है। लास्ट में मैंने ग्लिटर हार्ट ऐड कर दिया है और अब मैं इसको अच्छे से ड्राई होने दूंगी और इसको कोट कर दूंगी वार्निश के साथ, ताकि डेली रूटीन में यह हम फ़ोन कवर यूज़ करेंगे तो इसके ऊपर बिल्कुल भी स्क्रैचेस नहीं आएंगी, बिल्कुल भी इसका पेंट उतरेगा नहीं और ये बिल्कुल वाटर प्रूफ हो जाएगा।
सो फ्रेंड्स अब बारी है थर्ड वाले फ़ोन कवर को पेंट करने की। सो बेसिकली ना <laughs> इसकी मैं आपको स्टोरी सुना दूँ, ये मेरा छोटा कज़न लेके आया मेरे लिए। वो ना अपनी मम्मी का फ़ोन कवर उतार के लाया और उसने मुझे कहा कि आप इसको प्लीज़ पेंट कर दें। मैंने कहा चलो ठीक है कर देती हूँ। और अब मुझे एहसास हो रहा है कि मैंने ना इसको पेंट करने से पहले इसके ऊपर जैसो की जो लेयर है उसमें मैंने पानी ऐड नहीं किया और ना ही मैंने अपना ब्रश धोया था, इसीलिए इसके ऊपर काफ़ी बड़ी बड़ी सी स्ट्रोक्स बन गई हैं। तो मैंने थोड़ा सा पानी के साथ ब्रश को गीला किया है, लेकिन अभी भी इतना मुझे नीट नहीं लग रहा और ना इस पर अच्छे से कलर हो रहा है। और मुझे ये देखिए आप, मैं इसको पेंट कर रही हूँ ना, ये चेक करें ज़रा, इसके अंदर कोई स्टिकी स्टिकी सा मटीरियल लगा हुआ है जो कि ईज़िली स्क्रैच हो गया है, तो इसलिए मैं इसको वॉश करके लाई हूँ। और अब ये सुपर क्लीन हो गया है। मुझे पहले ख़याल ही नहीं आया कि मैं इसको धो तो लूँ। और जैसो को थोड़ा सा पानी के साथ मिक्स करके इसके ऊपर अप्लाई किया तो कितना ईज़िली अप्लाई हो रहा है, कोई स्ट्रोक नहीं आ रही और सुपर स्मूथ बन गया। अब मैं इसको अच्छे से ड्राई होने दूँगी और इसके ऊपर मैं ना येलो कलर का पेंट कर रही हूँ। यहाँ मैंने लेमन येलो शेड रेडी कर लिया है और अब मैं इसको ईच एंड एवरी कॉर्नर पे अच्छे से अप्लाई कर दूँगी। तो अब इस पेंट को ड्राई होने देंगे और मैं सोच रही हूँ इसके ऊपर एक छोटा सा सनफ्लावर बनाऊँ। तो मैंने यहाँ बेस पे डार्क थोड़ा सा ऑरेंज कलर मिक्स किया है येलो के साथ और अब इसकी पेटल्स बना देंगे। आप देख सकते हैं कितना इजी वे है ये एक सनफ्लावर बनाने का। मैंने यहाँ पे काफ़ी थिक पेंट लिया है ताकि हम पेटल्स को बिल्कुल थ्री डी लुक दे सकें। और सेंटर में थोड़ा सा ब्राउन कलर करेंगे और इसकी हम स्टेम्स और लीफ बना देंगे और इसको ड्राई होने के बाद इसके ऊपर एक थिक लेयर लगा देंगे वार्निश की और रेडी हो जाएगा हमारा क्यूट सा सिंपल सा येलो कलर का सनफ्लावर वाला फ़ोन कवर। सो फ्रेंड्स, आपको इन तीनों फ़ोन कवर्स में से सबसे क्यूट कौन सा लगा मुझे जल्दी से कमेंट करके बताएं। Thank you so much for watching this video.